दोस्तों, welcome to flying civic. आज दो stocks के बारे में बात करेंगे। दोनों ही stocks फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है एंड पिछले 25 इयर्स में इन stocks ने बहुत ही शानदार रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिए हैं। दोनों ही stocks कंसिस्टेंट वेल्थ को कंपाउंड करने वाले stocks हैं एंड करंटली जो प्रमोटर्स है कंपनी के, यानी कंपनी के जो मालिक है, वही इस इन stocks को जम के बाय कर रहे हैं। तो ऐसे सिनेरियो में हमें भी इन stocks को बाय करना चाहिए। साथ ही साथ एक और अच्छी बात यह है कि कम करंटली ये स्टॉक काफ़ी अच्छे सिग्निफिकेंटली करेक्शन पे अवेलेबल है। सबसे पहला स्टॉक आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, इन्फोसिस लिमिटेड। इस स्टॉक की बात करूं तो इसने हाई लगाया था अराउंड 1955 का। वहां से ये स्टॉक अराउंड 18.74% के करेक्शन पे करंटली अवेलेबल है एंड साथ ही साथ पिछले अराउंड सिक्स मंथ से एक ही रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। करंटली स्टॉक ने अपने 200 डीएमए से ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट किया है। यहाँ से अगर ये स्टॉक अपने रिसेंट हाई तक भी जाता है तो 23% के रिटर्न आप इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए भी काफ़ी अच्छा स्टॉक है, जिसे आप अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का भी हिस्सा बना सकते हैं। रिसेंटली प्रमोटर्स ने भी इस स्टॉक में अपनी बाइंग करी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जून 2022 में प्रमोटर्स के पास 13.11% का स्टेक था, वहीं सितंबर 2022 में ये स्टेक बढ़ के 15.16 का हुआ है। साथ ही साथ अगर F I I and D I I का भी देखा जाए तो दोनों ने ही अपने स्टेक को सिग्निफिकेंटली इंक्रीज किया है। तो काफ़ी अच्छा मौका है इस स्टॉक में नीचे के लेवल पे बाइंग करने का। अगर ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है एंड यहाँ से किसी ऊपर के लेवल पे है तब भी आप इसे एवरेजिंग कर सकते हैं। किसी नीचे के लेवल पे आप इस स्टॉक को बाय कर रखा है तो भी आप इस स्टॉक को पिरामिडिंग के तौर पर करंटली भी बाय कर सकते हैं। तो ये था आज का पहला स्टॉक जो कि फंडामेंटली स्ट्रांग है, प्रमोटर्स बाय कर रहे हैं, F I I D I भी अपना विश्वास दिखा रहे हैं, तो आने वाले टाइम में ये stocks अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। सेकंड स्टॉक की बात करें उससे पहले this is only a educational video, not a buy और सेल रिकमेंडेशन, तो आप अपना खुद का एनालिसिस जरूर करें। सेकंड स्टॉक की बात करते हैं, वो है बर्जर पेंट। अगर बर्जर पेंट के मैं चार्ट को आपको शो करूं तो इसमें आप देखेंगे कि इस, ये भी काफ़ी अच्छी गिरावट के बाद करंटली जिस लेवल पे अवेलेबल है, इस लेवल पे इस स्टॉक ने सपोर्ट दिखाया था अराउंड 557 के। ये लेवल्स काफ़ी अच्छे थे बाई करने वाले। जून 2022 में ये लेवल आए थे, तब भी हमने वीडियो के द्वारा आपको अपडेट किया था। वहाँ पे आपने अगर अपडेट नहीं किया है, बाय नहीं किया है, तो करंट लेवल भी इस स्टॉक में बाइंग करने के लिए काफ़ी अच्छे हैं। इवन प्रमोटर्स के पास इस स्टॉक की अराउंड 74.99% की होल्डिंग है, यानी कि कोई भी प्रमोटर्स अपने खुद के शेयर्स को अब <clears throat> जब वो लिस्ट हो जाता है उसके तीन साल के बाद सेबी की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग 75% तक की मैक्सिमम होल्डिंग रख सकता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इनकी होल्डिंग मैक्सिमम साइड पे है, ओनली 0.01% का स्टेक इनके पास नहीं है, वो स्टेक भी ये खरीदने पे लगे हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछले पाँच दिनों का ये डेटा है, 14 नवंबर से लेके 19 नवंबर तक का। यहाँ पे आप देखेंगे कि प्रमोटर्स की तरफ से अराउंड तीस हज़ार शेयर बाई किए गए हैं। यहाँ पे आप देखेंगे फिर से प्रमोटर्स की तरफ से पंद्रह हज़ार शेयर बाई किए गए हैं, फिर से प्रमोटर की तरफ से यहाँ पे बाइंग दिखेगी एंड एक ये आपको स्पैन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है, इनकी तरफ से भी काफ़ी अच्छी बाइंग यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो प्रमोटर्स का जो 0.01% का स्टेक भी प्रमोटर्स के पास नहीं था, वो भी प्रमोटर्स अपने पास लेना चाहते हैं। तो किस टाइप का कन्विक्शन है इस स्टॉक के प्रमोटर्स को ही अपने बिजनेस के ऊपर, तो इस चीज़ को आपको भी ध्यान में रखना चाहिए एंड हो सके तो नीचे के लेवल पे इस स्टॉक को ऐड करना चाहिए। तो ये थे आज के दो stocks. वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।